नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। रीवा जिले में रबी सीजन का गेहूं उपार्जन शुरू हो गया है। यहां किसानों को उपज का अधिकतम दाम देने के लिए समर्थन मूल्य पर गेहूं का उपार्जन किया जाता है। गेहूं उपार्जन की प्रति क्विंटल इक्कीस सौ पच्चीस रुपए दर निर्धारित है। जिले भर में सहकारी समितियों के माध्यम से नागरिक आपूर्ति निगम द्वारा गेहूं की खरीद की जा रही है। गेहूं उपार्जन के लिए स्लॉट बुक करने का कार्य प्रारंभ है। नागरिक आपूर्ति निगम के अधिकारियों ने बताया कि इस वर्ष किसानों को गेहूं खरीदी के लिए कोई एसएमएस नहीं भेजा जाएगा, बल्कि किसान खुद गेहूं बिक्री का दिन व समय निर्धारित कर सकते हैं। ये M P E Uparjan dot N I C dot in portal पर स्वयं बुक कर सकते हैं। किसान सबसे पहले ई उपार्जन पोर्टल पर उपार्जन की लिंक क्लिक करें, उसमें स्लॉट बुकिंग का विकल्प दिखेगा। यहां किसान अपना पंजीयन कोड दर्ज करें। कोड दर्ज करने पर पंजीकृत मोबाइल नंबर पर ओटीपी प्राप्त होगा। ओटीपी दर्ज करने के बाद किसान तहसील उपार्जन केंद्र और उपज बिक्री का दिनांक दर्ज करें। इसके बाद स्लॉट बुक पर सबमिट करें। पोर्टल पर पंजीकृत किसान द्वारा बुक किए गए स्लॉट की जानकारी प्रदर्शित होगी। इसका प्रिंट निकाला जा सकता है। किसान अपने पंजीकृत एंड्रॉयड फोन, लोक सेवा केंद्र, ग्राम पंचायत, mp ऑनलाइन के कियोस्क सेंटर, उपार्जन केंद्र और इंटरनेट कैफे का उपयोग कर गेहूं उपार्जन के लिए स्लॉट बुक कर सकते हैं। बताया गया कि किसान प्रतिदिन सुबह नौ बजे से दोपहर एक बजे तक स्लॉट बुक कर सकते हैं। इसके बाद एक घंटे का ब्रेक रहेगा। फिर दोपहर दो बजे से शाम छह बजे के बीच स्लॉट बुक करने की व्यवस्था है। कुल मिलाकर किसान रोजाना आठ घंटे स्लॉट बुक कर सकते हैं। गेहूं का उपार्जन प्रत्येक सप्ताह सोमवार से शुक्रवार तक किया जाएगा। किसान द्वारा बुक किए गए स्लॉट की वैधता तीन कार्य दिवस की होगी। जिस तहसील में किसान की भूमि है, उस तहसील के किसी भी खरीदी केंद्र में अपना गेहूं बेच सकते हैं।